ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करने के लिए ना बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और कितनी खुशी होती है जब आपका मेहनत सफल हो जाता है। तो बस आज हम लोग ऐसी ही किसी चीज़ के लिए निकले थे और यहाँ पे जाने के लिए हम लोग दोनों ही काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे। फिर एक फ्रेंड को बीच में से पिकअप किया, फिर कुछ और लोगों को हम लोगों ने पिकअप किया। ये लोग मुंबई में नए थे और हम लोगों से मिलने आए थे, तो हम लोग ने सोचा चलो इनको भी साथ ही लेकर चलते हैं। फटाफट सबको गाड़ी में बिठाए और ये देखो, ये महाशय ने आज कुछ बहुत बड़ा हासिल किया। हम उसी की ओपनिंग सेरेमनी में आए हुए, तो सब लोगों को पिकअप किया था, अच्छे से मिले नहीं तो उतर के सबसे पहले मिले। और ये है आदित्य, हमारे बचपन का फ्रेंड, जिसके टर्फ की ओपनिंग सेरेमनी थी। तो सारे फ्रेंड्स वगैरह आए थे और सारी family भी आई थी और बहुत खुशी की बात है और इतनी बड़ी बात है, क्योंकि देखो आप जिसको बचपन से देखते हैं वो कुछ अच्छा हासिल कर ले तो बड़ा सुकून मिलता है। फिर हम लोग आंटी से मिले, आशीर्वाद लिया और आंटी को हम लोग कॉन्ग्रेचुलेशन बोल रहे थे। आंटी हम लोगों को उल्टा कॉन्ग्रेचुलेट कर रही थी, पता नहीं क्यों, लेकिन आंटी से मिलके ना बड़ा मजा आता है यार, क्योंकि ये हमारी है ना दूसरी family ही समझो कि हमारे काफी करीब है और हर चीजों में हम लोग साथ में तो हमेशा रहते ही है। फाइनली यहाँ पे टर्फ के ना ओपनिंग हो गई और इतना धूम धड़ाका हुआ कि मजा ही आ गया। सब लोग अंदर घुस गए टर्फ में और ये टर्फ है ना काफी ज्यादा बड़ा है और ये जो है वो मलाड वेस्ट में है, मालवनी चर्च के पास मुंबई में। तो अगर आप लोग भी मुंबई में रहते हो ना तो इस टर्फ में आके अच्छे से खेल सकते हो अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ। तो ये मुंबई का सबसे सस्ता टर्फ है जहाँ पे ना आपकी जेब पे ना ज्यादा भारीपन आएगा नहीं, तो अच्छे से family वगैरह के साथ, फ्रेंड्स के साथ वीकेंड्स या वीकडेज पे आके यहाँ पे क्रिकेट, बैडमिंटन और जो भी खेलना चाहो ना सब कुछ खेल सकते हो। तो हम लोगों ने भी थोड़े टर्फ के तो आनंद उठा ही लिया, मस्त यहाँ पे बचपन की यादें ताज़ा की। राहुल तो दो छक्के पे छक्का मार रहे थे कि पूछो ही मत। फिर सब लोगों का लंच टाइम हो गया और भूख लगी थी तो हम लोगों ने पेट पूजा की और फिर और भी फ्रेंड्स है ना आते गए आते गए। यहाँ पे सब लोगों का ग्रैंड वेलकम हुआ, तो हमारे आदित्य जी ने सब लोगों का बहुत ही प्यार से वेलकम किया। और देखो ये सब खुशी है ना बहुत बड़ी होती है जब अपना ही फ्रेंड है ना कुछ बड़ा हासिल कर लेते हैं। तो उसके बाद एक सारे फ्रेंड्स आ रहे थे और हम लोगों को तो काफी मजा आ रहा था, क्योंकि ये टर्फ इतना खुला और इतना बड़ा है और इतना मजेदार है कि हम लोग थोड़ा थोड़ा टाइम पे ना जाके खेल ही रहे थे और फिर थक जा रहे थे, फिर रेस्ट करके फिर गुलाब जामुन खा रहे थे और फिर खेलने में गुम हो गए। सारे फ्रेंड्स एक साथ आ गए थे तो सबको अपना बचपन आ गया और जैसे हम क्रिकेट वगैरह खेलते थे ना बचपन में जाके, वैसे ही सब मजे ले लेके खेल रहे थे और खा पी भी रहे थे। और देख रहे हो यहाँ पे दो प्लेट गुलाब जामुन ना ऐसे चट कर गए ये सारे लड़के मिलके, क्योंकि मीठे के आगे तो इनको कुछ दिखता ही नहीं। फिर गुलाब जामुन खा के फिर बैडमिंटन चले गए खेलने के लिए। और हम लोग है ना यहाँ पे कम से कम चार पाँच घंटा, पर ऐसे लग रहा था अभी आए हैं अभी खेलना चालू किया है, क्योंकि ये टर्फ है ही इतना मजेदार और इतना ब्यूटीफुल है। तो आप लोग भी आके यहाँ पे ना बढ़िया से खेल सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। जरूर से एक बार तो विजिट करना। फिर टाइम हो गया था घर जाने के लिए, रात हो गई थी काफी। सारे फ्रेंड्स को टाटा बाय बाय करके हम लोग निकल गए घर के लिए। और रास्ते में हो गया ये कांड यार, जाते जाते है ना हम लोग जिस साइड से जा रहे थे उसी साइड पे आ गए ना एक इतना बड़ा ट्रक पता नहीं कैसे पलटी हो गया। आप भी देखोगे ना तो शॉक्ड हो जाओगे कि ये ट्रक उस रोड पे करने क्या जा रहा था, समझ में ही नहीं आ रहा था ड्राइवर ड्राइविंग कैसे कर रहा था यार। ये देखो पूरा का पूरा ट्रक है ना उस रोड पे चला गया, बीच में डिवाइडेड था, सब कुछ उड़ा के उस रोड पे चला गया। तो इसीलिए ना बड़ी बड़ी ट्रकों से दूरी बनाकर रखना चाहिए, तो हम तो दूरी बनाकर रखते हैं। और फाइनली हम लोग है ना घर पहुंच गए और घर जैसे पहुंचे वहां पे देखा तो लाइट ही नहीं चालू हो रही थी, समझ में नहीं आया था क्या हो गया है लाइट को। बहुत कोशिश किया, फिर राहुल अंदर बाहर लाइट चालू करके बंद कर रहे थे। हम लोगों को लगा शायद बिजली काट दी हो, फिर थोड़े टाइम बाद पता चला कि बिजली नहीं कटी थी, लाइट ही कटी थी सबकी और अपने आप लाइट आ गई। भाई साहब मुझे तो लगा अब गर्मी में ही सोना पड़ेगा। चलो खैर कोई नहीं, आज तो हम लोगों को बड़ा मजा आया, एकदम बचपन याद आ गया था सारे फ्रेंड्स के साथ टर्फ में खेलने के लिए। तो जल्दी से मिलती हूँ आप लोगों को अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।